कि तू अपनी मा की इजद कर उसको मैतव दे फिर देख तू क्या से क्या होगा तू अपनी मा की इजद कर उसको मैतव दे फिर देख तू क्या से क्या होगा बस इतना समझ तू चाहा कर भी गुना करेगा फिर भी बे गुना होगा किसी को हसाया गया मैदान में किसी को हसाया गया मदान में तो किसी को बसाया गया मदान में उर्मा वो बोल रहा मुबत के मदान में दोस्त जिस सिर्फ खेला गया मदान में ये कैसी हलचल मची मेरे मकान में है क्या कोई तीसरा आया हमारे दर्मियान में है क्या कोई तीसरा या हमारे दर्मियान में है कोई महुबत ना मिलने के लिए मरा कोई महुबत ना मिलने के लिए मरा मैं महुबत मिलने के बाद मरा जहान में तुने ये क्या कर दिया मुझे को तुने ये क्या कर दिया मुझे को कुछ दिन पहले तो तुमने अबाद किया था पिर क्यों आज बरबाद किया मुझे को फिर था एक रोज तुमने अपना माना मुझे फिर आज क्यों पैचानने से इंकार किया मुझे को उस रोज से कभी खुद को सवारा नहीं मैंने उस रोज से कभी खुद को सवारा नहीं मैंने जिस रोज उतने माता चुम के अपना कहा था मुझे को और बस यही जहन में रखकर तुछ से बेवफाई की सजा नहीं दी मोहबत करना बच्चों का खेल नहीं है गालिबी ने कहा था मुझे को अब एक गजल सुनिया भाई की यूँ तो सीधा साधा बेचारा था मैं यूँ तो सीधा साधा बेचारा था मैं पर कुछ की नजरों में अवारा था मैं जब-जब मोत का सामने भी गवारा था मुझे तब-जब मोत का सामने भी गवारा था मुझे तम तम मेरी मा ने समारत हैं मुझे आज जो वतन की खातिर सेइद हुआ जवान हमारा कल उसकी सुहागन को सिंदूर बेच कर आया था मैं आज जो अदालत में कसम खाकर गवाई दे रहा है कल उसी को अदालत के पीचे तोपा दे कर आया था मैं और ये जो भगवान के रिजाने के लिए लंगड़ चला रहा है, अब इसके अबाब को भूख से प्जानामर्दा देखकर आया हुम् और खुन पसीने से कमाई गई बाब की दुलत बुरीलद के पीछे उड़ागर आया हुम् और जिस माँ ने मुसीबतों में लड़कर हमेशा मेरा साथ दिया अब ये एक लड़की के लिए उसको छोड़कर आया हूँ मैं अब नजरे खास चाहूंगा भाईलाश्ट के दो साहर पिस गजल के कि हम कहते हैं समाज में गंद की फिलाने को वो काम बोलती है आज अपनी गंदी हवस मिटाने के लिए तावाज के पास गया था मैं और समाज की गंद की देख हम अपनी बैन को कहीं अकेले आने जाने नहीं देते एक रोज मुझ से अकेला नहीं मिलने पर उस लड़की से रिष्टा तोड़ाया था मैं और एक सुनिय का भाई की जैसे लोग दिखावा करते हैं कि गंगन अगर ब्रहमन जिमाकर कैसे कम पाफ होगा जब तेले ही गर में बुड़ा परिसान तेरा बाफ होगा माबाँ बुड़ा दर जाते हैं तो थोड़ा उलादों के भरोसे आ जाते हैं वो तो उसकी कहें जब जब ओलाद की वजह से मोज़ासे माबाप पीडी दो डंडी ठोने लगते है तब तब मंदीर में बैटे वगवान भी खंडित होने लगते हैं अयह रिखां कि यूद यह उड़ियां लूग के लिए यह बैठे हुए यह लोग है यह बैठे हुए न मांकों में डरिया समेटे हुए और क्या कहते हो आनंद के लिए आए है और क्या कहते हो आनन के लिए आई है यहां हर कोई है अपनों के सदाए हुए और उम्र बेसक छोटी दे पर किसी नीज़ण के ज़र जनव ने दे बगवान एक बेटी ने कहा ताध एज के लिए जलते हुए मेरी बेटी मेरे जिगर के तुपडे की साथी है मेरी बेटी मेरे जिगर के टुकटे की साधी है कोई कमी नहीं आने दूँगा एक बाप ने कहा था मकान गिर्वी रखते हुए और उसी का सुनेगा कि तुम बहुत अच्छे हो अभी तुमें तो कोई छोड़ना नहीं चाहेगी तुम बहुत अच्छे हो अभी तुमें तो कोई छोड़ना नहीं चाहेगी उस लड़की ने कहा था मुझसे मेरा हाथ छोड़ते हुए और मसिफ तुमारी ही नजरों में जिन्दा हुँ है दोस्त मसिफ तुमारी ही नजरों में जिन्दा हुँ है दोस्त कि सर्थ लगी थी खुदा से मेरी मोज से बड़ा हाथसा देख सकता हूं मैं उसको किसी होर का बंते देख लिया इससे बुरा क्या देख सकता हूं कि जैसे जैसे उसके चाहने वालों की आबादी हो रही थी जैसे जैसे उसके चाहने वालों की अबादी हो रही थी वैसे वैसे यारो मेरी बरबादी हो रही थी और मैं नहीं इसलाब मेरी आदी हो रही थी मैं नहीं इसलाब मेरी आदी हो रही थी सब सब कहता हूँ यारो मेरे सामने उसकी तादी हो रही थी धन्नावाद